बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बेसिक अरिथमेटिक का Lecture number twenty five start करेंगे और हमारा टॉपिक है कंपाउंड इंटरेस्ट। ऑलरेडी हम इसके काफ़ी क्वेश्चन कवर कर चुके हैं। आज हमारा इसका लास्ट सेशन है और क्वेश्चन नंबर थर्टीन से स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की स्टेटमेंट है the difference between simple interest and compound on rupees twelve hundred for one year at ten percent per annum reckoned half yearly is। हमने क्या क्या मालूम करना, the difference, एक तो हमने मालूम करना है कि डिफरेंस क्या है between the simple interest, simple interest calculate करेंगे एंड फिर उस पर कंपाउंड इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे। अमाउंट होगी हमारी ट्वेल्व हंड्रेड की और एक साल के लिए परसेंटेज हमारी जो है इंटरेस्ट की वो है टेन परसेंट और रेकन्ड है हाफ ईयरली। तो सॉल्व कर लेते हैं इसको। सिंपल इंटरेस्ट का आपको फार्मूला पता होगा, simple interest is equal to P R T। P कौन सी है, प्रिंसिपल अमाउंट, रेट और टी टाइम। तो इसी को आपने पुट करना है यहाँ पे। प्रिंसिपल अमाउंट हमारे ट्वेल्व हंड्रेड है, रेट हमारा है टेन परसेंट और ईयर है वन, तो ये टेन परसेंट के साथ जो है सेंट ये नीचे आ जाएगा। तो ये इस तरीके से सिंपल इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे जब ट्वेल्व हंड्रेड पे एक साल के लिए तो वन ट्वेंटी आ जाएगा। <clears throat> इसी अमाउंट पे हम जब कंपाउंड इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे तो कंपाउंड इंटरेस्ट का यहाँ पे फार्मूला लगेगा C I is equal to A into one plus I percentage into raised power N। और यहाँ पे हमने सिर्फ कंपाउंड इंटरेस्ट नहीं बल्कि जो कंपाउंड इंटरेस्ट उस अमाउंट पे अर्न किया होगा तो वो कैलकुलेट करना है, तो माइनस उसमें से माइनस अमाउंट भी निकाल देंगे तो हमारे पास अल्टीमेटली कंपाउंड इंटरेस्ट सिर्फ आएगा, अमाउंट नहीं आएगी। हमने कंपाउंड इंटरेस्ट यहाँ से निकाल लेना। तो ए हमारी जो अमाउंट है ट्वेल्व हंड्रेड है, वन फार्मूले का है, फाइव परसेंट <clears throat> यहाँ पे हमने कंपाउंड इंटरेस्ट में हाफ रेकन्ड यहाँ पे रेकन कर देना, हाफ हाफ ईयरली क्योंकि टेन परसेंट था एनुअल। अब हमने कंपाउंड इंटरेस्ट को हाफ ईयरली कैलकुलेट करना है तो टेन एक साल में कितने हाफ होते हैं, दो, तो ten divided two is equal to five percent और एक साल में वन ईयर के लिए जो टाइम है उसमें एन पावर जो है टू आ जाएगा, क्योंकि एक साल में दो छः महीने होते हैं। लिहाजा हमने कंपाउंड इंटरेस्ट को कैलकुलेट करने के लिए ये कुछ चेंजेस इस फार्मूले में हमने जो की या नंबर्स में, वो मैंने आपको समझा दी। और इस तरीके से यहाँ पे हम पुट कर लेंगे five percent raise to power two, क्योंकि टू हाफ ईयर्स हैं यहाँ पे, और अमाउंट वही रहेगी हमारी जो यहाँ पे हमने इन्वेस्ट की है वही एंड पे हमने माइनस करनी है। तो हमारे पास सॉल्व करने के बाद वन ट्वेंटी थ्री आ जाएगा। सिंपल इंटरेस्ट कैलकुलेट किया था एक साल पे एक सौ बीस बन रहा था, जबकि compound interest two half years में वन ट्वेंटी थ्री बन गया। अब हमने इनका डिफरेंस जो निकालना है, तो कंपाउंड इंटरेस्ट पे जो हमें इंटरेस्ट मिला वन ट्वेंटी थ्री और सिंपल इंटरेस्ट जो था साल में हमें मिला बारह सौ पे वो वन ट्वेंटी है। वो जब वन ट्वेंटी थ्री से माइनस किया वन ट्वेंटी तो इक्वल टू थ्री जो है हमारा आंसर आ जाएगा। तो डिफरेंस जो है रुपीज़ थ्री का डिफरेंस आ जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, थोड़ा सा टिपिकल है। The difference between compound interest and simple interest on an amount of rupees fifteen thousand. क्या क्या चीज़ है हमारे पास, एक अमाउंट है फिफ्टीन थाउजेंड की और टाइम हमारे पास है टू इयर्स और डिफरेंस इसका है नाइन्टी सिक्स का। तो हमने मालूम क्या करना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट रेट हमारे पास क्या होगा, तो ये हमने सॉल्व करना है। तो जो पिछले हमने फार्मूले कैलकुलेट बताए हैं उसी को उन्हीं को अप्लाई करना है, यानी कि सिंपल इंटरेस्ट के लिए प्रिंसिपल अमाउंट, रेट और टी, ठीक है जी। और जो कि हमारा कंपाउंड इंटरेस्ट है उसके लिए A into one plus I percentage में और रेज टू पावर एन हमने ये लगा लेना है। और हमने यहाँ पे जो अमाउंट सिर्फ इंटरेस्ट की हम बात करेंगे तो माइनस कर लेंगे ए, और इसको मज़ीद सॉल्व करने के लिए ए कॉमन भी आप ले सकते हैं, one plus I into percentage raise to power n और माइनस वन। तो यहाँ तक जो है आपने यहाँ पे फार्मूला लगाया कंपाउंड इंटरेस्ट वाला, प्रिंसिपल अमाउंट हमारी है fifteen thousand one plus R और रेज टू पावर टू, क्योंकि टाइम हमारे पास दो साल का है। और ये जो हमने नीचे आ, लगाए अमाउंट ये वाली, ये फिफ्टीन थाउजेंड उसी तरीके से लिख दी। अब फिफ्टीन थाउजेंड को यहाँ पे कॉमन आप ले लेंगे तो one into R divided hundred, यहाँ पे जो आप इसका पूरा जो रेज टू पावर वाला फार्मूला लगेगा, और माइनस वन इसलिए आया कि हमने फिफ्टीन थाउजेंड को यहाँ पे कॉमन ले लिया था। और यहाँ पे इसको आपने सॉल्व करना है माइनस फिफ्टीन थाउजेंड, और ये जो फार्मूला आपका यहाँ पे लगेगा सिंपल इंटरेस्ट के लिए, प्रिंसिपल अमाउंट रेट जो है हमारा और डिवाइडेड बाई परसेंटेज के साथ, और एन जो है हमारे पास टू इयर्स है, और इन दोनों का जो डिफरेंस है क्वेश्चन के स्टेटमेंट में दिया गया है वो नाइन्टी सिक्स का है।
तो अब इसको मज़ीद हम सॉल्व करते हैं। मैं इसको ज़रा क्लियर कर दूं ताकि आपको नज़र भी आ सके। तो यहाँ पे नेक्स्ट आगे चल के हमने ये मैंने आपको समझा दिया कि फिफ्टीन थाउजेंड कॉमन लिया और ये फार्मूले वाला one plus R into divided hundred raised raised power two minus one जो है ये कॉमन लेने की वजह से आया था, और ये सॉल्व करने के बाद टू are divided hundred हमारे पास आया था। डिफरेंस जो है फार्मूला जो क्वेश्चन के स्टेटमेंट में दिया गया कि दोनों का डिफरेंस नाइन्टी सिक्स के बराबर है, लिहाजा ये कॉमन था, इसको आपने ओपन किया तो इसका आप पहले लेंगे, <clears throat> इसको ओपन करेंगे और यहाँ पे जो है ये हंड्रेड का स्क्वायर रूट लें, स्क्वायर लेंगे तो टेन थाउजेंड हो जाएगा, और जब इसको आप ओपन करेंगे ये वन प्लस are square हो जाएगा और ये हंड्रेड इसलिए जब आपने अलग से इनका एल सी एम लिया था। तो इसको मज़ीद जब सॉल्व करेंगे तो ये यहाँ पे वन डिवाइडेड बाई है, इसको ten thousand divided by one तो ये आ जाएगा टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड को वन से मल्टीप्लाई किया तो ये टेन थाउजेंड और माइनस करेंगे और ये आ जाएगा हमारा टू हंड्रेड are. इसको जब आप सॉल्व कर लेंगे तो ये हमारे पास आ, हासिल हो जाएगा R square ninety six multiply two divided three. इसको मज़ीद जब आप सॉल्व करेंगे तो ये R square is equal to sixty four, दोनों का जब आप अंडर रूट लेंगे तो are is equal to eight, यानी कि हमें पता चल गया कि रेट जो हमारा यहाँ पे एट परसेंट अगर रखा जाए तो फिफ्टीन थाउजेंड की अमाउंट हो तो दो साल की दो साल के लिए इन्वेस्ट की जाए और रेट हमारा एट परसेंट हो तो दोनों का डिफरेंस जो कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट पे बनता है वो नाइन्टी सिक्स रुपीज़ का बनता है। ये क्वेश्चन की स्टेटमेंट थी और सोल्यूशन था। इसके बाद हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आता है, लास्ट क्वेश्चन है इस टॉपिक का हमारा। The compound interest on certain sum for two years at ten percent per annum is rupees five twenty five. The compound interest है, सर्टन अमाउंट हमें मालूम नहीं है और आ, जो टाइम है हमारे पास वो टू इयर्स है और रेट जो है इंटरेस्ट का वो टेन परसेंट है। The simple interest on the same sum, अब वो सम हमें मालूम नहीं है, उसी सम पे हमने क्या करना है, लगाना है सिंपल इंटरेस्ट, लेकिन कुछ चेंजेस करनी है फॉर डबल टाइम। तो यहाँ पे टाइम था टू इयर्स तो यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट के लिए हो जाएगा four years at half rate. यहाँ पे टेन परसेंट था तो सिंपल इंटरेस्ट के लिए, कंपाउंड इंटरेस्ट के लिए टेन परसेंट था, सिंपल इंटरेस्ट के लिए वो फाइव परसेंट हो जाएगा। तो आपने मालूम करना है कि इंटरेस्ट उस पर कितना होगा सिंपल इंटरेस्ट जब आप उस पर अप्लाई करेंगे। <clears throat> Solve कर लेते हैं इस क्वेश्चन को भी। अभी हमें सम मालूम नहीं, let the sum is equal to P, तो हम कंपाउंड इंटरेस्ट का पहले फार्मूला लगाते हैं, P into one plus I raised power two years N जो, तो माइनस कर लेंगे पी और हमारे पास आ जाएगा इंटरेस्ट की अमाउंट।
Compound interest. तो P इसको आप एल सी एम लेके ओपन जब करते हैं और सॉल्व करते हैं, ये eleven by ten raise to power two वही आती है और माइनस वन आ जाएगा। P आपने कॉमन जब ले लिया तो P बाहर आ जाएगा और ये P जो है इक्वल टू वन हो जाएगा, तो डिफरेंस है फाइव ट्वेंटी फाइव का। P जब आप इसको मज़ीद सॉल्व करते हैं तो five twenty five multiply hundred divided twenty one, इसका एल सी एम लेने के बाद जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास P principal amount twenty five hundred आ जाएगी। अब हमें P जो सम जाता अमाउंट वाला वो हमें पता चल गया कि वो पच्चीस सौ है। अब हमने इंटरेस्ट हमारे पास फाइव परसेंट होगा, टाइम हमारे पास फोर इयर्स होगा, तो आपने इसको सिंपल इंटरेस्ट वाले फार्मूले में पी आर टी के फार्मूले में आप लगाएंगे तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड ये फाइव परसेंट और फोर इयर्स के लिए तो ये अमाउंट आ जाएगी सिंपल इंटरेस्ट की फाइव हंड्रेड। तो वही अमाउंट जो कि कंपाउंड इंटरेस्ट का फार्मूला लगाएं या कंपाउंड इंटरेस्ट पे इन्वेस्ट करें तो हमें अर्निंग होती है फाइव ट्वेंटी फाइव, जबकि वही अमाउंट आप सिंपल इंटरेस्ट पे लगाते हैं तो हमें अर्निंग होती है फाइव हंड्रेड। तो ये था ओवरऑल क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सिंपल इंटरेस्ट का पूरा जो टॉपिक है, अब कोई भी इस तरह का सिंपल क्वेश्चन आपके लिए पेपर में आएगा तो आप सॉल्व कर सकेंगे। ऑल the best, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।